B praak कौन है? एक पंजाबी सिंगर, म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर है। रियल नाम प्रतीक बच्चन है। बी प्राक के लगभग सभी गाने सुपरहिट है। हाल में ही इनके द्वारा गाया गया गाना तेरी मिट्टी फिल्म केसरी लोगों द्वारा बहुत ही पसंद किया गया था। इस लेख में बी प्राक की उम्र, पत्नी, परिवार और म्यूजिक के बारे में चर्चा करे रहे हैं। बी प्राक का जन्म 7 फरवरी 1986 को चंडीगढ़ में हुआ था। उनके पिता का नाम वरिंदर बच्चन है, जो कि एक फेमस म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर है। इनका पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में काफी नाम है। बी प्राक ने तू तक तू तक तुतिया जैसे सुपरहिट गानों में म्यूजिक दिया है। बी प्राक की प्रारंभिक शिक्षा चंडीगढ़ के सेंट जेवियर स्कूल से पूरी हुई थी। इन्हें बचपन से ही गाने का बहुत शौक था। बी प्राक अपने पिता से म्यूजिक की बारीकियां सीखते थे। संगीत की दुनिया में कदम रखने से पहले इन्होंने 10 वर्षों का अभ्यास किया था। बी प्राक का संक्षिप्त जीवनी बी प्राक शॉर्ट बायोग्राफी। वास्तविक नाम प्रतीक बच्चन, उपनाम बी प्राक, व्यापार पेशा गायक, म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर। जन्म की तारीख 7 फरवरी 1986, आयु 2021 तक 35 वर्ष। जन्मस्थल चंडीगढ़, भारत। राशि कन्या राशि। राष्ट्रीयता भारतीय। वर्तमान घर का पता मुंबई, महाराष्ट्र, भारत। धर्म हिंदू। बी प्राक का म्यूजिक कारा B Praak success story. B Praak ने करियर की शुरुआत साल 2008 में म्यूजिक निर्माता और म्यूजिक कंपोजर के रूप में की थी। इसके बाद इन्होंने बतौर सिंगर भी अपनी एक अलग पहचान बनाई। बी प्राक ने एक सिंगर के तौर पर अपने करियर की शुरुआत साल 2019 में आई अक्षय कुमार की फिल्म गुड न्यूज़ और केसरी के गाने तेरी मिट्टी से की थी। बी प्राक का तेरी मिट्टी सॉन्ग बहुत ही पॉपुलर हुआ और इनकी फैंस फॉलोइंग भी काफी बढ़ गई। कई पंजाबी गाने भी गाए हैं, जैसे अस्सी मुंडे हैं, पंजाबी do you know, सोच और बैकबोन पानी। बी प्राक ने जितने भी गानों में अपना म्यूजिक दिया है वो सभी गाने हिट साबित हुए हैं।
पहचान। B Praak his highness Bala 2009 Punjabi film top 10 और सरगी। करियर की शुरुआत 2009 से। पहली गीत मन भरिया, तेलुगु फिल्म गीत सरीलेरू नीकेव्वरू। लोकप्रिय गीत ओ साकी साकी कुछ भी, फिलहाल, मन भरिया, कोई फरियाद अनप्लग्ड, तेरी मिट्टी, पछताओगे इत्यादि। यूट्यूब चैनल का नाम बी प्राक। चैनल की शुरुआत 12 सितंबर 2017। टैटू बी एल वाई के प्राक और माइक का लोगो दाहिने हाथ में और छाती में कुछ music symbol. Look handsome hunk. B Praak की लंबाई और शारीरिक नाप बी प्राक हाइट बॉडी। ऊंचाई पाँच फुट पाँच इंच, वजन लगभग 75 किलोग्राम, छाती उनतालीस इंच, कमर 32 इंच, बाइसेप्स 12 इंच, आंखों का रंग गहरा भूरा, बालों का रंग काला। बी प्राक की पत्नी, बेटी और बेटा B Praak wife, daughter, son. वैवाहिक स्थिति शादीशुदा, गर्लफ्रेंड अफेयर मीरा। पत्नी का नाम मीरा। शादी की तारीख जगह 4 अप्रैल 2019, जीरकपुर, पंजाब। मां का नाम जानकारी नहीं है। पिता का नाम वरिंदर बच्चन, म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर। भाई का नाम नहीं है। बहन का नाम सुहानी बच्चन। परिवार के सदस्यों की संख्या 5। बच्चे बेटा 1। बी प्राक की पढ़ाई और शैक्षणिक योग्यता B Praak education. School Saint Xavier's Chandigarh. College जानकारी नहीं है। शैक्षिक योग्यता स्नातक। बॉलीवुड में करियर मन भरिया 2009 से। अवार्ड और achievements most romantic ballad of the year और best music video award Hardy Sandhu का गीत सोच के लिए। बी प्राक की पसंदीदा चीजें B Praak favourite things. B Praak को घड़ियों का बहुत शौक है और ये हमेशा प्राक घड़ी पहनते हैं।
अपनी कलाई को ये बिना घड़ी कभी नहीं रखते हैं। पंजाबी सिंगर जजी बी के बहुत बड़े प्रशंसक हैं। कॉलेज के दिनों से ही उनकी स्टाइल को कॉपी किया करते थे। खाना, मंचूरियन और चिकन। अभिनेत्री दीपिका पादुकोण और आलिया भट्ट। अभिनेता अक्षय कुमार और महेश बाबू। गायक प्रीतम यो यो हनी सिंह, जैजी बी और गुरदास मान। रंग काला। जगह मुंबई और पेरिस। यूट्यूबर्स टी सीरीज और बीबी की वाइन्स। शौक डांस करना, जिम करना और खाना बनाना। बी प्राक के social media accounts. Instagram ID Braak, Twitter ID B Praak, Facebook ID B Praak, YouTube B Praak. Facts about B Praak. B Praak के बारे में तथ्य। बी प्राक का जन्म एक संगीत प्रेमी के घर हुआ था। बी प्राक के पिता वरिंदर बच्चन है, जो एक मशहूर पंजाबी म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर हैं। उन्होंने मलकीत सिंह का गीत तूतक तूतक तूतिया दिया है। कॉलेज के दिनों से ही बी प्राक के ऊपर म्यूजिक का भूत सवार था। मुंह से ही कई म्यूजिक बीट निकाल लेते थे। पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री में कदम लेने से पहले प्रतीक ने 10 साल तक संगीत के पीछे मेहनत किया है। उन्होंने 2009 में अपने संगीत करियर की शुरुआत कर दी और करीब 10 साल बाद अक्षय कुमार की फिल्म केसरी में तेरी मिट्टी गीत गाया था। बतौर म्यूजिक डायरेक्टर और प्रोड्यूसर उन्होंने हार्डी संधू का गीत सोच और बैकबोन दिया है। इसके अलावा शैरी मान का कुड़ियां ते बसंत और दिलजीत दोसांझ का गीत do you know को भी निर्देश किया है। चाचा सुरेंद्र बच्चन भी एक म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर हैं। उन्होंने पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री को बब्बू मान जैसे सिंगर दिए हैं। बी प्राक लुक की वजह से most romantic bard of the year जीत चुके हैं। इसके अलावा बेहतरीन म्यूजिक निर्देशन हार्डी संधू का गीत सोच के लिए बेस्ट म्यूजिक वीडियो अवार्ड से भी नवाजा गया है। शौक के की बात करें तो उन्हें कलाई की घड़ी से बेहद प्यार है। वो उनके बिना घर से कदम भी नहीं रखते। इसके अलावा जैजी बी के बहुत बड़े फैन हैं।
गायकी की दुनिया में कदम रखते ही बी प्राक का सुपरहिट गीत मन भरिया आया, जिसके बाद उन्हें एमी विर्क और जस्सी गिल जैसे बड़े सितारों ने काम करने के लिए अप्रोच किया था। लेकिन उनका कहना है कि खुद के लिए काम करना पसंद करते हैं। हार्डी संधू और बी प्राक का गीत सोच को टी सीरीज ने हिंदी वर्जन में लॉन्च किया था, जो प्रतीक को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। 17 जुलाई 2020 को बी प्राक के पिता बनने की खबर सोशल मीडिया पर छा गई थी। इंस्टाग्राम पर साझा करते हुए उन्होंने अपनी पत्नी को बेटा देने के लिए धन्यवाद कहा था। जी न्यूज़ के अनुसार पिता उन्हें और उनकी पत्नी को अपनी संपत्ति से बेदखल करने के लिए हरियाणा हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। यह बात बीते वर्ष खूब वायरल हुई थी। वीरेंद्र बच्चन की स्टूडेंट मीनू कपूर ने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में प्राक के खिलाफ ये मामला दर्ज किया था कि बी प्राक ने अपने पिता को बंधक बनाया है। हालांकि जब कोर्ट ने बी प्राक के पिता की काउंसलिंग की तो उन्होंने खुद इस बात को नकार दिया था। अक्षय कुमार और नुपुर सेनन की स्टार में बी प्राक का गीत फिलहाल को यूट्यूब पर सबसे ज्यादा बार सुना गया है, यानी कम समय में सुने जाने वाले टॉप 10 गीत में नाम आता है, जिसे अब तक 830 मिलियन से ज्यादा बार देखा गया है। बी प्राक के बारे में दी गई जानकारियां कई स्रोतों से ली गई है, इसलिए कोई त्रुटि हो तो हमें ईमेल कीजिए और कमेंट कर सकते हैं।